मैम आपकी तरफ
में हल हो जाएंगे।
इसी बात को ज़रा मैं एलैबोरेट करूँगी।
आऊंगा। आप बिल्कुल बिल, बिल्कुल।
वो ये कि सिटीजनशिप एजुकेशन जो होती है that is very important, that is giving back to the community.
इसको ज़रा एक्सप्लेन कीजिएगा सिटीजनशिप एजुकेशन को।
वो बेसिकली सिविक रिस्पॉन्सिबिलिटी आप कह सकते हैं उसको आसान अल्फाज में।
ठीक है। ठीक है।
सिविक रिस्पॉन्सिबिलिटी का जो जज्बा है वो हमारी नौजवानों में और हमारे बच्चों में बहुत ज़्यादा पाया नहीं जाता। उनको इस बारे का इस बारे में शऊर ही नहीं है कि सिविक रिस्पॉन्सिबिलिटी, because the point is हम उनको इस बात पे उजागर ही नहीं करते कि आपकी भी कोई जिम्मेदारी है towards your home, towards your society, towards the community that you are living in, towards the country.
इसकी इसकी रीज़न क्या है कि हम उनको पढ़ाते नहीं हैं?
हम सिर्फ बात करते हैं कि जी आप स्टूडेंट्स हैं, राइट, आपको ये अच्छे ग्रेड्स लेके आने, जब आप कॉलेजेस में जाएं आपका मेन टारगेट होना चाहिए you have to acquire a job, right. लेकिन during this span you have an obligation, you have a moral and cultural and you know societal obligation towards the country that you are living in, right?
अच्छा, मैं मैं आप दोनों साहिबान के सामने एक क्वेश्चन रखता हूँ। आम तौर पर ये कहा जाता है, मैं मुख्तलिफ लेक्चर्स वगैरह में जाता हूँ तो कहते हैं जी घर के अंदर तरबियत होती है और फिर एक एग्जांपल कोट की जाती है which is very typical example, हमारे नाजरीन भी सुनकर उनको भी मज़ा आएगा कि हम बच्चे से कहते हैं, हमें कोई घर पे बुलाने आता है कि जी बेटा आपके वालिद साहब हैं, तो हम बच्चे को कह देते हैं कि बोल दो कि घर पे नहीं है।
Exactly.
ठीक है, तो हम खुद बच्चे से कहते हैं जब तो बच्चा यही सीखेगा।
गलत चीज सिखा रहे हैं हम बच्चों को।
मेरा सवाल ये है, अगर हम ये करते हैं तो हम इसलिए भी तो करते हैं, एक और तरफ ये भी तो देखें कि अगर वालिद साहब नहीं मिलना चाह रहे और हदीस में ये लिखा है कि अगर वो तुमसे ना मिलना चाहे तो वापस चले जाओ, इसका बुरा ना मानो।
हम्म हम्म
अगर मैं नहीं मिलना चाह रहा तो मेरा दोस्त मुझसे बुरा मान जाएगा, ये भी तो एक प्रॉब्लम है। तो हमें तो अपने एल्डर को भी फिर एजुकेट करना चाहिए। हम बच्चों को कहने पर मजबूर इसलिए हो जाते हैं कि मुझे पता है कि मैं उसको उससे अभी नहीं मिलना चाह रहा तो वो नाराज होकर चला जाएगा।
शुरू में मुफ्ती साहब ने बात की थी तहजीब की, राइट, और तमीज़ की भी बात की थी।
जी।
आ, हमारे यहाँ जो वैल्यू सिस्टम है, जो पहले दस साल पहले जो चीज़ सही और गलत समझी जाती थी वो आजकल के दौर में बिल्कुल गलत और सही हो गई है।
हम्म।
आई I mean mean, पहले झूठ बोलना मायूब समझा जाता था, आप तरगीब नहीं देते थे बच्चों को कि जी आप झूठ बोलो। इवन पेरेंट्स जो है कोशिश करते कि कुछ ऐसी बातें होती हैं जो बच्चों के सामने नहीं की जाती, वो उनके सामने नहीं होती थी। आज खुल के वही बातें आप बच्चों के सामने भी कर रहे होते हैं और you don't care कि वो बच्चे वहीं पे बैठे हुए हैं या नहीं बैठे हुए, सुन रहे हैं नहीं सुन रहे हैं। कुछ ऐसी बातें जो उनके सामने भी की जा रही हैं जिसकी वजह से एक्सपोजर लेवल उनका बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है and they don't know the difference between right and wrong, right?
आपकी यहीं यहीं पे मैं आपको रोकूंगा मैम, आपकी बात यहीं से हम कंटिन्यू करेंगे, एक ब्रेक से वापस आते हैं। नाजरीन एक मुख्तसर से ब्रेक से वापस आएंगे और मैम की बात जारी रहेगी ब्रेक के बाद।